हलो एवरीवन, एवरीड़े किचन अन्ट्राफ्ट में आपका बहुत स्वागत है इस वीडियो के पार्ट वन में हमने देखा कि ब्रेड्स से हम एर ड्राय क्ले कैसे बना सकते है इस वीडियो में हम देखेंगे उस कले से सुन्दर से राखी बनाना तो यह राखी बनाना हम शुरू करते हैं सबसे पहले देख लेते हैं इसके लिए हमें किन चीजों की आवश्यक्ता है इस कले को शेप देने के लिए हमने कुछ चीजे लिए है हमने लिए है चकला, बेलन, एक छूरी सबसे इंपोर्टेंट हमारी ये कले जो हमने 24 गंटे रेफ्रिजरेट की थी वो इसके बाद हम ले रहे कुछ अक्रलिक कलर्स राखी के लिए धागा कुछ मोती और सजावट की चीजे और अलग-लग शेप्स की कटोरी तो सबसे पहले हमने कले ले ली है उसे हम अच्छे से हाथ से मसल मसल के गूथ लेंगे जब तक वो स्मूथ ना हो जाए हमें इसमें अगर कोई कलर अड़ करना है तो हम पहले से भी कर सकते है या फिर बाद में टाकी तयार होने के बाद उस पे भी हम कलर कर सकते है मैं इस ब्रेड के डो में थोड़ा सा लाल कलर मिला रही हूँ इस तरह से हम इसमें लाल कलर मिला देंगे और इसे अच्छे से एक सरीका कर लेंगे इसे हमने अच्छे से मसल मसल के गूठना है आप आपके पसंद के हिसाप से कोई भी कलर का डो तैयार करके रख सक्ते हैं तो राखी के लिए सबसे पहले हमें एक बेस ले लेना है मैंने डो में से थोड़ा पार्ट ले लिया है और उसे हम रोटी की तरह बेल देंगे और कटर की सायता से हम छोटा सा राउंड इसमें से काट लेंगे हमने दो राउंड काट ले रहे हैं बची हुई क्ले सेप्रेट कर देते हैं तो यह हमारे दोनों राउंड तयार है हमने राखी का धागा ले लिया है और इस तरह से हमें यह राखी के दोनों तरफ चिपका लेने हैं और राखी का बेस तयार कर लेना है मैंने थोड़ा सा फेविकॉल लगा दिया है तो अब हमें इस पे थोड़ी डिजाइन बनानी है हम अपनी पसंद के हिसाब से इसमें डिजाइन बनाएंगे और फेवी कॉल की सायता से इसे हम बेस पे चिपकाते जाएंगे तो मैंने अपने चॉइस के हिसाब से ये राखी को सजा दिया है इसे हम करीबन एक दिन के लिए अच्छे से सुखा लेंगे मैंने यहापी यलो कलर ले लिया है और बारीक जीरो नमबर ब्रश से मैं इसे कलर कर रही है एकरेलिक कलर बहुत जल्दी सुख जाते है सुखने के बाद हम इस पे मंचाहे कुंदन या मोती चिपका देंगे तो ये रही हमारी बहुत ही सिंपल ब्रेड कले से बनी राखी बिल्कुल तयार तो आप भी एक बनाना घर पे ट्राइ कीजिएगा और ऐसी सिंपल क्राफ्ट आइटिम और बहुत सारी रेश्पीज के लिए सब्सक्राइब कीजिए एब्लिडे की चनान क्राफ्ट